स्टूडेंट्स हावर यू हॉप यू फिट एन फाइन वेलकम अगेन इंगलिश क्लास आपकी जो इंगलिश की बुक है उसमें पेज नंबर 18 ओपन कीजिए ओपन योवर इंगलिश बुक पेज नंबर 18 इसमें इसमें देखे आज हम क्या पढ़ेंगे इसमें देखो एक पा लाइंड है वल्चर यानि की गिद तो हमें वीवी पार्थ इस तरह से बनाना है कि यह अपने फ्रेंड तक पहुंच जाए ओके देखिए दा पांडा वैंस तू रीच हिस फ्रेंड दा वल्चर कलरदा वीवी पाथ इन सच एवे डैट यह रीच इस फ्रेंड की हमें वीव पार्थ इस तरह से बनाना है रास्ता बनाना है यह अपने फ्रेंड तक पहुंच जाए only वी वी पार्थ से ही इसको जाना है तो हम किस तरह से इसके लिए रास्ता बनाते हैं देखिए यहां से हम स्टार्ट करेंगे देखो पहले यह वी अब इस वी से इस वी तक जाएंगे यहां पर जाएंगे इसके बाद V इसके बाद यहां तक गए वई पार्थ फिर वी तक गए फिर यहां वी तक उसके बाद फिर भी वी v और v इस तरह से यह v v parth यह panda है जो v v part पर चल कर आएगा और अपने friend तक पहुचेगा तो आपको v v part पर यानि कि v v की जो box बने है न उन्हें पर आपको color करना है ओके अब next है circle v आपको यहां कुछ letters दियो हिए हैं आपको v letter identify करना है और उस पे आपको circle करना है letter V E letter V circle the letter V W U circle the letter W circle the letter W M circle the letter W V इस तरह से हमने W letter को identify किया और उस पे circle लगाया underline W अब यहाँ पर तो हमने capital W पे circle किया था यहाँ हमें small W identify करना है और उस पे हमें circle लगाना है तो हमें किस तरह से लगाएंगे देखिए Y V U W underline W Y Z W U Q W underline W और इस W पे भी हम इस तरह से underline करेंगे ओके अब next है circle X circle X यहाँ हमें X letter identify करना है और circle लगाना है तो हम किस तरह से circle लगाएंगे देखिए capital X very good circle the letter X A हमें सभी letter को speak करना है ताकि identify करने में आपको problem नहीं आएं okay X circle the letter X K, circle the letter X, F, circle the letter X, F, X, circle the letter X, H, X, V, F, S, और A. हमने letter X, पे circle किया, इस तरह से आपको भी करना है, ओके, अब next है, underline X, यानि कि हमें small X, पे underline करनी है, ओके, X, underline X, F, K, underline X, X, underline X, K, R. ओके, अब next है, underline Y, अब ये है, small Y, अब हमें small Y पे underline करना है, Y, underline Y, U, I, और Y, underline Y, Y, Z, S, Y, अब next आता है, Y, capital Y, circle Y, अब circle letter Y, आपको identify करना है, और circle लगाना है, circle the letter Y, X, Y, K, L, K, Y, circle the letter Y, K, Y, circle X, F, S, F, V, A, इस तरह से हमने X letter identify किया, और उस पे circle लगाया, ओके, अब है next, circle Z, अब हमें यहाँ पर Z letter देखना है, capital Z, capital letter Z, identify करके circle लगाना है, चलो देखते हैं, पहले बेटा, आपको सभी letter को speak करना है, speak करके ही underline करना है, ताकि identify करने में problem नहीं आए, ओके, X, Z, हमें Z पर circle लगाना है, H, K, X, Z, circle the letter X, L, Z, circle the letter X, Z, X, Z, circle, X, F, Z, circle the letter X, K, अब next है, underline Z, small Z, अब देखिए, circle the letter Z, यह है, small Z, K, K, I, Z, circle the letter Z, Z, circle the letter Z, I, Z, okay, इस तरह से आपको यह work करना है, पहले इस पे आपको पार्थ बनाना है, रास्ता बनाना है, फिर उस पार्ट पे आपको color करना है, ओके, यहाँ circle और underline करनी है, और यहाँ भी same circle and underline करनी है, ओके, आपको 18 और 19 page number book में fill करना है, new class में new work के साथ मिलते हैं, bye.